Hello everyone, welcome to Lakshya Airforce. कल मैंने मैथ के कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का पार्ट वन अपलोड किया था, जिसमें आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बहुत डिमांड करी कि सेकंड पार्ट भी सर अपलोड करो। तो ये सेकंड पार्ट है, जिसमें फर्स्ट टाइप है कि 52 कार्ड्स में से वापस रखते हुए, मतलब एक एक करके एक निकाला फिर एक रख दिया, तो ऐसे पत्ते निकाले गए, तो दोनों दोनों किंग हो, इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है। तो देखो प्रोबेबिलिटी में क्या होता है, कई बार हमें लगता है कि क्वेश्चन जिस टाइप का हमने पढ़ा है वही टाइप है और ऑप्शन भी मैच वहाँ पे हो जाते हैं तो हम गलत कर देते हैं। तो प्रोबेबिलिटी बहुत अच्छे से पढ़ लेना। मैं कहूँगा कि Airforce के पेपर में प्रोबेबिलिटी जान है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी ऐसा हो ही नहीं सकता कि दो क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी के ना आए प्रायिकता के। देखो एक इजी आता है, एक मॉडरेट आता है, हार्ड कुछ नहीं होता है। अब एक बात मैं आपको बताऊं, अगर वो कहता कि बावन तासों की गड्डी में से दो पत्ते निकालने हैं तो हम कर देते फोर सी टू, चार में से दो चुन लिए, क्योंकि उनका इक्का होना ज़रूरी था दोनों का, तो चार में इक्के चार ही होते हैं पत्ते में, तो चार सी टू और टोटल कितने हो गए बावन सी टू, तब तो आंसर ये हो जाता। इसको जब आप सॉल्व करते तो बी ऑप्शन आपको मैच होता हुआ दिख जाता, जो कि यहाँ पे नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इन्होंने कहा है कि एक निकाल के हमने उसको फिर उसमें ही रख दिया, यानी कि यहाँ पे सिंपली एक निकालना पहले, तो अनुकूल चार हैं, चार इक्कों में से कुछ भी निकल सकता है। अब सी वन वन वाला केस हम नहीं लिखते हैं तो सिंपली यहाँ बावन लिखते हैं। अब दूसरा निकालना, अब दूसरा निकालना फर्स्ट पे इंडिपेंडेंट है, तो इंडिपेंडेंट है तो इंटू कर दिया। अब की बार भी चार परिस्थितियां अनुकूल है हमारे पास, क्योंकि हमने उसको फिर से रख दिया, तो अब मेरे पास चार इक्के बचे, चार में से कोई भी निकाल सकते हैं। अब की बार भी टोटल परिस्थितियां कितनी हैं, बावन है। ये आंसर इस क्वेश्चन का होगा। चार से इसको कट करेंगे थर्टीन टाइम्स, चार से इसको कट करेंगे thirteen times, thirteen into thirteen one sixty nine, यानी कि ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। ये कब होता है वो भी मैंने समझा दिया, क्योंकि इन्हीं दो फॉर्मेट से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
डिजिट दिए हुए हैं zero one two three five seven, इनसे फोर डिजिट का हमें ऑड नंबर, कितनी ऑड नंबर बनाई जा सकती हैं। तो देखो इस तरह का क्वेश्चन आया, आपको ये नहीं सोचना है कि इसमें मैं परमुटेशन लगाऊं कि कॉम्बिनेशन लगाऊं। ऐसे कुछ डिजिट दे के कोई चार डिजिट की पाँच डिजिट की कभी भी संख्या बनाई जाए, इवन ऑड बनाई जाए, तो आप बॉक्स बना लो। आप कोशिश करो आपको जो रफ सीट दी है उस पर जितने भी डिजिट का चार अंकों का बनाना है तो हम चार बॉक्सेस यहाँ पे फ्रेम कर लेते हैं, ठीक है। अब चार बॉक्स बनाने के बाद अब ये देखो विषम बनाना है, विषम बनाना है तो यहाँ पे लास्ट में कोई भी विषम संख्या है उसका लास्ट का अंक विषम होना चाहिए, यानी कि लास्ट में अगर जीरो होगा तो विषम नहीं हो सकता, यानी कि लास्ट में जीरो और दो तो हो नहीं सकता है। तो लास्ट की पॉसिबिलिटी कितनी है, एक हो सकता है, तीन हो सकता है, पाँच और सात कुछ भी हो सकता है, यानी कि इस बॉक्स को हम चार तरीके से फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चार लिख दिया। अब लास्ट और फर्स्ट वाले पे थोड़ा ध्यान देना होता है, बाकी तो बीच वालों में तो कोई दिक्कत नहीं होती है। अब फर्स्ट वाले में क्या ध्यान ध्यान देता हो ध्यान होता है कि अगर जीरो है यहाँ में, इस संख्याओं में, इन डिजिट्स में जीरो इंक्लूडेड है, तो यहाँ पे देख लेना कि फर्स्ट में जीरो आ गया तो फिर वो कितने डिजिट की रह जाएगी। अगर मैं कहीं पे यहाँ पे जीरो दो लिख देता हूँ तो वो एक डिजिट की नहीं हो जाती है। तो यहाँ पे अगर चार है, हमें चार डिजिट की बनानी है, तो यहाँ पे जीरो अगर हो गया तो तीन डिजिट रह जाएंगे, यानी कि फर्स्ट प्लेस पे जीरो के अलावा हम कुछ भी रख सकते हैं। जीरो को छोड़ के कितनी संख्याएँ हैं, एक दो तीन चार और पाँच, तो यहाँ पे पांच पॉसिबिलिटी हैं, ठीक है, पांच वेज तरीके से इसको फिल कर दिया। अब इन दो डब्बों को हम छः में से छः में से कुछ भी भर सकते हैं, क्योंकि छः हैं तो छः में से कोई भी आ जाए कोई दिक्कत नहीं।
अब इन सब का मल्टीप्लाई कर दो आंसर। तो आप छः का गुणा छः में करोगे तो कितना होगा छत्तीस, ठीक है। छत्तीस का गुणा चार में करना है तो छत्तीस का गुणा दो और दो में कर लो, तो छत्तीस का गुणा दो में होगा बहत्तर, बहत्तर का गुणा फिर दो में होगा तो कितना हो जाएगा एक सौ चवालीस। अब एक सौ चवालीस का पाँच में गुणा होगा तो सात सौ बीस, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पे गुणा आप किस भी तरीके से कर सकते हो। कुल मिला के मैं बताना क्या चाह रहा हूँ कि इस तरह का क्वेश्चन अगर आपने तैयार नहीं करा है तो आप ऐसी अप्रोच से तैयार करो जिसको आप बीस सेकंड में कर पाओ, क्योंकि एक क्वेश्चन Airforce में ऐसा हमेशा आता है।
क्वेश्चन का एक क्वेश्चन है जो बहुत बार इस प्रिंसिपल पे क्वेश्चन Airforce पूछ रहा है, जिसको मैं आपको पहले बता दूं कि अगर कहीं भी N C R plus N C R minus one लिखा हुआ है तो इसको हम लिख सकते हैं N plus one C R. इसको एक डायरेक्ट फॉर्मूले की तरह भी पूछा जा सकता है, चार ऑप्शंस फ्रेम कर देगा एग्जामिनर। तो सबसे पहले तो आपको ये पता हो, याद हो अच्छे तरह से। इसको कैसे, मतलब मैं आपको थोड़ा समझाने की भी कोशिश करूं कि अगर कहीं लिखा है बयालीस सी थ्री और इसके साथ लिखा है बयालीस सी टू, यानी कि इन दोनों में सी कॉम्बिनेशन के नीचे जो है सी फोर और फाइव हो सकता है, एट सेवन हो सकता है, मतलब एक का डिफरेंस हो और ऊपर वाली संख्या एन का मान अगर सेम हो तो इसको एन में एक बढ़ा के लिख देते हैं, मतलब तैंतालीस लिख देते हैं, और सी और नीचे जो बड़ा होगा जैसे चार पाँच होता तो चार लिखते, तीन दो है तो तीन लिखेंगे, तो इसकी वैल्यू ये आती है। ये फॉर्मूला, यही इसी फॉर्मूले का रिप्रेजेंटेशन ये है। ये बात आप हमेशा अपने ध्यान में रखना, अगर आप Airforce का पेपर देने जा रहे हो तो इस प्रिंसिपल पे ऐसा हो नहीं सकता कि क्वेश्चन ना पूछा जाए। जैसे कि अब इसमें आपको क्या है कि ये क्वेश्चन आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे दो का गुणा किया गया है, क्या करें। तो जैसे अगर हमारे पास दो गुणा एक्स लिखा हुआ है तो उसको हम दो बार एक्स प्लस एक्स करके लिख सकते हैं, यानी कि दो दो में गुणा हुआ लिखे होने का मतलब उसको दो बार लिख सकते हैं, यानी कि इस पूरी चीज़ को हम प्लस में दो बार लिख सकते हैं, यानी कि N C R plus N C R. अब ये चीज़ जिसने कर ली, अब देखो, अब एक बार इसके साथ इसका कॉम्बिनेशन बनाओ, इसमें क्या फॉर्मूला लग सकता है। मैंने आपको बताया था कहीं पे अगर लिखा हो बयालीस सी थ्री प्लस लिखा हो बयालीस सी फोर, यानी कि बयालीस बयालीस एन एन इसमें भी है एन और इसमें भी है, एन को अगर बयालीस मान लें तो यहाँ पे अगर आर है, यहाँ पे आर प्लस वन है, मतलब यहाँ पे अगर थ्री है तो वहाँ पे फोर है, तो इसको बयालीस सी तैंतालीस सी फोर लिख सकते हैं, मतलब इसको हम लिख सकते हैं एन प्लस वन सी बड़ा वाला, बड़ा वाला आर है कि आर प्लस वन है, आर प्लस वन है, लिख लिया प्लस। अब सिमिलरली इस वाले को देखो और आप इस वाले को देखो, अब इसमें भी एन का मान सेम है, एन का मान मतलब एन बयालीस बयालीस है, ये एक कम आर है, ये आर माइनस वन है, मतलब ये तीन है, ये चार है, तो चार वाला लिखेंगे मतलब बड़ा वाला लिखेंगे तो आर वाला लिखेंगे, तो इसको क्या लिख सकते हैं N plus one C R, यानी कि बयालीस का तैंतालीस कर देते हैं। अब ये चीज़ आ गई हमारी इस इन दोनों टर्म से। अब इसमें भी क्या फॉर्मूला लग सकता है, बिल्कुल लग सकते हैं, क्योंकि ये बयालीस बयालीस है, अगर बयालीस एक बात बता रहा हूँ, बाकी ये चीज़ अगर सेम है और यहाँ पे भी एक का डिक्रीज होके लिखा है, मतलब अगर ये तीन है तो ये चार है, तो क्या इसको भी लिख सकते हैं, हाँ लिख सकते हैं, इसमें भी एक जोड़ दो तो एन प्लस वन में एक जोड़ेंगे तो एन प्लस टू हो जाएगा, एन प्लस टू सी, यहाँ पे बड़ा वाला, बड़ा वाला क्या है आर प्लस वन, तो एक आंसर आपको दिख रहा होगा N plus two C R plus one. कौन सा ऑप्शन दिख रहा है? ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो गया। हो सकता है पहला ही क्वेश्चन इतना मतलब वैसा था तो आपको दिक्कत हो गई होगी, स्क्रीन पे पूरा ऐसा कर देते हैं। यार मैं बता रहा हूँ, ट्रस्ट मी, मुझे भी पता है अब आपका ये बहुत क्रूशियल टाइम है, इसमें मैं कोई नॉनसेंस चीज़ आपको प्रोवाइड नहीं करूँगा। मैं इस टाइम पे जो भी आपको दे रहा हूँ वो मोर देन मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत हाई चांसेस। जैसे इस फिनोमिना पे क्वेश्चन Airforce में बहुत आता है। नेक्स्ट टाइप कॉम्बिनेशन का ही देखो, इसमें क्या है कि इसमें कॉम्बिनेशन का यूज होगा। अगर इसके एक्सप्रेशन में, इसके एक्सपेंस प्रसार करने में आरवें पद और आर प्लस फोरवें पद के कोफिशिएंट इक्वल हों, इस तरह का एक क्वेश्चन Airforce में पूछा जाएगा कि अगर किसी किसी के प्रसार में जैसे कहेगा चौथा या पांचवा पद के गुणांक बराबर हों, तो ऐसा क्वेश्चन जनरली आता है। तो आर का वैल्यू, तो हमने देखो ट्रिक भी आपको बताई थी, आपको लिखना है क्या, बीस सी, यहाँ आरवा है तो आर एक कम कर दो, आर माइनस वन कर दो, बराबर कर दो किसके, बीस सी, यहाँ पे जो है उसको एक कम कर दो, आर प्लस फोर में से एक कम करोगे तो आर प्लस थ्री हो जाएगा, इसको इक्वल कर दो। अब हमें आगे कोई फॉर्मूला नहीं लगाना है, कोई कैलकुलेशन नहीं करनी है, हमें ऑप्शंस उठाने हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर हमारा बीस सी अगर कहीं लिखा हुआ है, मान लो बीस सी नौ लिखा हुआ है, तो इसको हम बीस सी बीस माइनस नौ लिख सकते हैं, यानी कि बीस सी ग्यारह लिख सकते हैं। अब देख लो कहाँ पे ऐसा कॉम्बिनेशन कौन सा ऑप्शन बना रहा है। मान लो मैं सात उठाता, अगर मैं सात उठाता तो यहाँ से बीस सी हमारा कितना मिलता, बीस सी छः मिलता, यहाँ पे बीस सी सात में तीन जोड़ता दस मिलता, जो कि नहीं हो रहा है। जब इस तरह से आप देखोगे तो नौ वाला ऑप्शन मैच कर जाएगा, क्योंकि बीस सी यहाँ पे नौ आठ मिलेगा और यहाँ पे बीस सी बारह मिलेगा, और बारह और आठ का प्लस करोगे तो बीस आएगा, यानी कि नौ सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे हिट हो जा रहा है। बाकी एक बात और हो सकती है कि मेरा जो एक्सप्लेनेशन है वो आपको थोड़ा अगर वैसा लग रहा है कि नहीं मैंने कुछ और तरीके से पढ़ा है, तो लास्ट टाइम पर आप अपना प्रोसेस मत बदलो, जिससे भी पढ़ा है, लेकिन आज के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको आप तैयार कर लेना इस टाइप के क्वेश्चन को। हूँ मैंने बहुत सारे प्रैक्टिस सेट कलेक्ट करे, उनसे एनालाइज किया, जो चीज़ें मुझे लगी कि बहुत सारे प्रैक्टिस सेट में म्यूचुअल हैं, मतलब वो पूछी ही जाती हैं, हाई प्रोबेबिलिटी होती है, उन्हीं क्वेश्चंस का कलेक्शन है। इस क्वेश्चन है जिसमें तीन चीज़ों का मल्टीप्लाई करके तीस दिया हुआ है, तो उनके सॉल्यूशन नंबर ऑफ पॉजिटिव धनात्मक पूर्णांक हलों की संख्या बतानी है। मैं देख रहा हूँ हर प्रैक्टिस सेट में कहीं मैंने देखा एक्स वाई जेड बराबर चौबीस दिया है हलों की संख्या, कहीं एक्स वाई जेड बराबर नब्बे दी, मतलब आपको ऐसे तीन संख्याओं का गुणा करके दे देगा और कहेगा इनकी सॉल्यूशन की संख्या बताओ। अब देखो वो मेथड यहाँ पे मैं नहीं बताऊंगा, अगर आपको वो मेथड आता है जो प्राइम फैक्टर वाला तो आप इसको इस आगे भी जंप करके जा सकते हो। मैं एक और इसका अल्टरनेट आपके बता रहा हूँ जो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक मिनट में आप कर सकते हो। बस आपका एनालाइज पावर जैसे तीस है, तीस को हम कैसे लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं पंद्रह गुणा दो गुणा एक तीस, तीन डिस्टिंक्ट नंबर होने चाहिए, छः गुणा पाँच गुणा एक हो सकता है, या कोई लड़का पाँच गुणा तीन पंद्रह और दूना तीस ऐसे लिख सकता है, या लिख सकता है तीस गुणा एक गुणा एक लिख सकता है, या कोई और क्या तरीका इसका हो सकता है। जैसे कि अगर हम देखें, मेरी बात समझो, अगर यहाँ पे चौबीस भी होता, अभी दो संक, दो की प्रैक्टिस करा दूंगा जिससे आपका गलत होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे।
तो आप और सोचो और क्या हो सकते थे। देखो दस गुणा तीस, दस गुणा तीन हो सकता था, दस गुणा तीस, तीस गुणा एक। इनके अलावा क्या आप कुछ और सोच पा रहे हो कि अब इतना सोचने में आपको मैं समझता हूँ बीस सेकंड लगेंगे, ठीक है, अगर आपकी प्रैक्टिस, और यही आएंगे, कहीं तीस आएगा कहीं सत्ताईस आएगा। तो क्या है कि अब इनकी इसको तीन तरीके से फैक्टोरियल तीन तरीके से परमुटेशन का बहुत अच्छा यूज है। फैक्टोरियल तीन तरीके से लिखा, यानी कि फैक्टोरियल तीन का मतलब छः वेज इसके हुए। सिमिलरली छः फैक्टोरियल तीन इसके, यानी कि छः वेज इसके, छः तरीके इसके, क्योंकि फैक्टोरियल तीन इसमें भी फैक्टोरियल तीन यानी कि छः तरीके इसकी। लेकिन इसमें क्या हो जाएगा, क्योंकि एक और एक दो बार हुआ है, रिपीट हुआ है, तो फैक्टोरियल तीन बटे फैक्टोरियल दो हो जाएगा, यानी कि इसके तीन तरीके। तो टोटल कितने तरीके हो गए, छः, बारह, अठारह, चौबीस और तीन सत्ताईस। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, सत्ताईस। मैं आपको बता रहा हूँ ऐसे को नेक्स्ट है, अगर ए बराबर ए में दो एलिमेंट है, एक सेट है जिसमें दो एलिमेंट है, तो ए का पावर सेट घात समुच्चय। तो देखो आज मैं आपको क्वेश्चन नहीं कराने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं अब आपको कुछ बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपके पास जो तीन से चार पाँच दिन का समय है इसमें आप क्या पढ़ो मैथ सेक्शन में, ठीक है, क्योंकि आपके पास फिजिक्स भी है, आपके पास इंग्लिश भी है, आपके पास टाइम कम है, ये मुझे पता है, लेकिन जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ इनको आप इग्नोर मत करना। जैसे सेट थ्योरी में कुछ डेफिनेशंस होती हैं, जैसे घात समुच्चय, उचित उपसमुच्चय, प्रॉपर सबसेट, सबसेट, तो इन चीज़ों को थोड़ा देख लो एक झलक, कुछ टाइम नहीं लगता है। आप अगर तीस मिनट भी सेट थ्योरी की सारी डेफिनेशंस को दोगे तो मैं समझता हूँ ये मोर देन सफिशिएंट होगा। जैसे पावर सेट क्या होता है, जैसे अगर कोई पावर सेट है, जैसे एक, एक वो है जिसमें एक दो तीन चार एलिमेंट हैं, वो कहेगा इसके घात समुच्चय में पावर सेट में एलिमेंट की संख्या कितनी हो गई, तो आपको पता हो कि टू की पावर एन जितने उसके सबसेट बन सकते हैं वो सभी पावर सेट में एलिमेंट होंगे। उन सभी सेट सबसेट का सेट ही तो पावर सेट होता है। तो टू की पावर एन यानी कि दो की पावर एन का मतलब जित, एन का मतलब जितने एलिमेंट है, अगर चार एलिमेंट थे तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह एलिमेंट उसमें होंगे। सिमिलरली अगर इसमें दो एलिमेंट हैं तो इसके पावर सेट में दो की पावर दो यानी कि चार एलिमेंट होंगे। इसमें चार नहीं है, इसमें चार नहीं है, इसमें चार नहीं है, इसमें चार हैं, यही हो गया, क्योंकि एक जो एम्प्टी वाला होता है वो भी इसमें इंक्लूडेड होता है। तो हमें सबसेट बनाने नहीं थे, हमें केवल प्रोसेस पता थी, डेफिनेशन, एग्जामिनर आपसे डेफिनेशन पूछना चाह रहा था। तो मेरा अभी एडवाइस ये है आप लोगों से, सेट थ्योरी आप जाके अच्छे से पढ़ लो, ठीक है। बहुत सारे यूट्यूब पे ऐसे वीडियोस मिल जाएंगे जो तीस मिनट में आपको सेट थ्योरी बहुत अच्छे से सारी ये डेफिनेशन पढ़ा देंगे, क्या एम्प्टी होता है, कौन सा सेट क्या होता है। तो टाइम लगेगा, आपको एफर्ट अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा, ठीक है। एक पैराबोला जिसका एक्स एक्सिस है मेन जो है, यानी कि वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स वाला है, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स वाला है, तो उस अवकल समीकरण की उस डिफरेंशियल इक्वेशन की पावर और ऑर्डर क्या हो सकती है, ये भी मैंने बहुत जगह देखा इस क्वेश्चन को। तो देखो वाई स्क्वायर बराबर four a x, y square बराबर फोर ए एक्स, अगर इसका हम डिफ्रेंशिएशन करें तो वाई स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू वाई, फिर वाई का करेंगे तो वो वाई डैश लिख देते हैं उसको, ठीक है, डी वाई बटे डी एक्स नहीं लिख रहा हूँ, फोर ए एक्स का वन हो गया। अब हमें फोर ए भी ख़त्म करना है तो फिर से इसको कर दो, तो इसमें क्या फर्स्ट सेकेंड लग सकता है, अच्छा ये दो से दो कट सकता है, यानी कि वाई वाई डैश बराबर आ गया टू ए। अब इधर हमने फर्स्ट सेकंड लगा दिया, फर्स्ट सेकंड क्या होता है, फर्स्ट इंटू सेकंड का, तो वाई डैश का वाई डबल डैश हो जाएगा, दो बार हो जाएगा, प्लस सेकंड यानी कि वाई डैश और फर्स्ट का तो वाई डैश, ठीक है।
तो अब हमारा उधर जीरो हो गया, टू ए का क्या हो गया, जीरो। अब इसमें हम देख सकते हैं क्लियरली क्योंकि आर एच एस जीरो हो गया, अब इसका ऑर्डर और पावर बता सकते हैं। देखो दो बार हुआ है मैक्सिमम तो इसका ऑर्डर तो दो हो गया, लेकिन सबसे मैक्सिमम वाले की पावर देखते हैं तो सबसे मैक्सिमम वाले इसकी तो मान लो अगर वाई डैश को लिखें तो इसकी तो पावर हम दो भी देख रहे हैं, लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम वाले की पावर देखते हैं उसकी पावर एक है, इसलिए ऑर्डर दो हो गया और पावर एक हो गया। तो इस तरह का। और एक बात और बताऊं, अगर आपको लग रहा है कि मैं क्वेश्चन करा रहा हूं आपको तो कल भी कराए, तो ये आपको मैं क्वेश्चन नहीं करा रहा हूं, किसी किसी क्वेश्चन में थोड़ा बता देता हूं, लेकिन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ। होमवर्क पता है एच डब्ल्यू जो आपको बचपन में बहुत मिला करता था, जिसको आप इग्नोर करते थे, लेकिन आज अगर इस होमवर्क को इग्नोर करोगे तो आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। क्योंकि जो मैं बता रहा हूँ, जैसे ये नेक्स्ट आपको जो दिखा है, इसको गोल्डन अक्षरों में लिख लो कहीं पे कि आपसे जो समाकलन गुणांक यानी कि इंटीग्रेशन फैक्टर पूछा ही जाना है, चाहे कुछ हो जाए, ठीक है। तो आप क्या करो, मेरे इन वीडियोस का फिर मैं बता दूं, जो मैं जिस टाइप के मैं क्वेश्चन करा रहा हूं, क्योंकि पूरी साल हमने आपको गणित नहीं पढ़ाई है, हमने फिजिक्स पढ़ाई है, तो अभी एट the end आपको मैं इंटीग्रेशन फैक्टर पढ़ाने लग जाऊं तो एक दिन मैं इंटीग्रेशन फैक्टर पढ़ाऊंगा, दिन बचे हैं पाँच, मुझे बहुत सारी चीज़ें बतानी है जो आपको पढ़नी है, क्योंकि मैं इन चीज़ों को फेस कर चुका हूँ। तो अगर आपने ये नहीं पढ़ा है कि समाकल गुणांक कैसे निकालते हैं तो जाके पढ़ो, मुश्किल से 20 मिनट का वीडियो आपको तैयार कर देगा कि इंटीग्रेशन फैक्टर कैसे निकालते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है। तो ये तैयार कर लेना, ठीक है। तीन पासे है, तीन डाइस हैं उनको, और इस इस क्वेश्चन में मैं भी कंफ्यूज हूँ क्योंकि तीन डाइस हैं, उनको टॉस करा गया है थ्राइस, ठीक है। एक बार ए, तीन टास डाइस को टॉस करा गया, एक ही बार में 16 आना चाहिए, ठीक है, उनका 16 आना चाहिए, इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो मैं तो इन जनरल ऐसे करता हूँ कि मुझे 16 चाहिए तो सैंपल स्पेस पहले मैं बनाऊंगा, जैसे पहले पे 6 आ सकता है, दूसरे पे 6 आ गया, 12 हो गया, हमें 16 करना था तो चल एक सैंपल स्पेस हुआ, दूसरा बनाने के लिए 5 पहले पे आ गया, दूसरे पे 5 आ गया, 10 हो गया, तीसरे पे 6, तो छः, इस तरह से मैं सैंपल स्पेस बनाऊंगा। ये तो होगी फेवरेबल केसेस, टोटल केसेस तीन थे तो हमारा दो की पावर छः की पावर तीन यानी कि 216 हो जाएगा। मैं तो इसी तरीके से करता हूँ कि मुझे सैंपल स्पेस बनाने पड़ते हैं। अगर आपको कोई ऐसा मेथड पता है जिसमें इन तरीकों में सैंपल स्पेस ना बनाने पड़े, हमारा टाइम सेव हो जाए, तो आप देख लेना, क्योंकि ऐसे मैं बहुत प्रैक्टिस सेट में देख रहा हूँ कि ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं जिनमें कहीं सोलह आने की सम उनका पच्चीस करवाने की प्रायिकता पूछेगा, कहीं मतलब अगर तीन डाइस हैं और पच्चीस करवाना है तो उसका तो आंसर जीरो हो जाता है, क्योंकि छः तीनों में अगर छः छः होंगे तब चौबीस हो सकता है, वो तो अलग बात है। लेकिन ये सैंपल स्पेस बनाने में मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ, अगर आपको इसका कोई अल्टरनेट पता है तो उसको ढूंढ लो। और मैं छोटे छोटे चार चार पाँच पाँच टाइप इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ये आप जैसे कल दिया था वो आपने कल तैयार कर लिए होंगे सभी टाइप, आज जो दिए वो आज कर लोगे, यानी कि रोज़ अगर ये चार चार पाँच पाँच टाइप आप तैयार कर लोगे तो चार नवंबर चार नवंबर तक आप मैथ में बहुत अच्छे हो जाओगे, ठीक है। जैसे कि आज अब मैंने चार पांच बातें बताई वो जाके पढ़ो, जैसे कि वो बताया था तीन का गुणा तीस था, एक इंटीग्रेशन फैक्टर निकालना सीखो, और जो भी वीडियो में मैंने बताया जाके इतना पढ़ो, शाम तक आपको फिर पाँच बातें बताऊंगा जो आपको तैयार कर ही लेनी है, क्योंकि बहुत सारे प्रैक्टिस सेट में इन चीज़ों को देख रहा हूँ। बाकी लास्ट में एक बात और बता दूँ कि अनअकैडमी का एक लर्निंग ऐप डाउनलोड कर सकते हो आप प्ले स्टोर से। वहाँ पे यूट्यूब पे क्या होता है, बहुत सारी और चीज़ें भी होती हैं कि पढ़ाई भी कर रहे हो और, और भी
ऐड आ गया, वो हो गया, लेकिन वहाँ पे ये डिस्टर्बेंस नहीं होता है। तो अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके भी पढ़ाई कर सकते हो, उसमें Airforce और नेवी चूज़ कर लेना तो आपको बहुत सारे एडुकेटर मिल जाएंगे। अगर वहाँ पे आप कोई कोर्स खरीदना चाहते हो तो मेरा रेफरल कोड यूज कर सकते हो लक्ष्य वन टू, जिससे आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और एक बात और बता दूं यार, मेहनत का कोई विकल्प नहीं होता है। संकल्प में विकल्प ना होना ही बहुत बड़ी चीज़ है। आपने अगर संकल्प कर लिया है कि मुझे ब्लू ब्लू यूनिफॉर्म चाहिए, मुझे इस बार Airforce में सेलेक्ट होना है, तो आपको थोड़ा एफर्ट लगाने पड़ेंगे यार। अगर इतना ईजी होता तो आपके मोहल्ले में चार पाँच एयरमैन होते, इतना ईजी भी नहीं होता है, थोड़ा हार्ड वर्क करना पड़ता है, थोड़ा स्मार्ट वर्क करना पड़ता है। और मैं एक बात बता रहा हूँ, आपने पूरी साल जो मैथ पढ़ी उसके कंपैरिजन में ये जो मैं होमवर्क दे रहा हूँ, अगर ये आप तैयार कर लेते हो इन बचे हुए चार पाँच दिनों में, तो ये बहुत फ्रूटफुल रहेगा। आप देखना क्वेश्चन बहुत मिलेंगे, ठीक है। तो I hope आप मुझ पर बिलीव करते हो, ट्रस्ट करते हो, तभी यहाँ तक हो, और अगर यहाँ तक हो तो बहुत आगे तक जाओगे। ये मेरा आशीर्वाद है और मेरा मेरी बेस्ट विशेष है, और मैं आपके साथ ऐसे ही लगा रहूँगा। बस आप लोग अप्रिशिएट करते रहना, आपका अप्रिशिएशन ही होता है जो हमें नेक्स्ट वीडियो बनाने में के लिए मोटिवेशन देता है।